Hey guys, welcome to Tech Adora. I am Nivedita and in this video we are going to solve next problem on heap. So next problem है हमारा minimum number of refueling stops. Okay, तो इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट में हमें क्या दे रखा है, हमें एक कार दे रखा है जिसमें हम ना infinite number of fuel as a gas उसमें फिल कर सकते हैं, ठीक है। अब आपके पास एक एरे दे रखा है स्टेशन आई, जहाँ पे आपका क्या होगा, एक पोजीशन आई होगा और फ्यूल होगा। मतलब इस स्टेशन पे, इस पोजीशन पे स्टेशन होगा और वहाँ पे आपको इतना लीटर ऑफ गैस मिलेगा। ओके, अब आपको क्या करना है, आपको स्टार्ट करके एक टारगेट तक जाना है, ठीक है। अब फ्यूल का यूज़ होगा तो पर माइल आपका वन लीटर गैस यूज़ होगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है, क्या आप टारगेट तक जा सकते हो, अगर पॉसिबल है तो। अगर पॉसिबल है तो उस केस में आप कितने बार रिफ्यूलिंग करवा रहे हो। अगर रिफ्यूलिंग करवा रहे हो तो कोशिश करना है कि मिनिमम रिफ्यूलिंग करवाओ और डेस्टिनेशन तक आप पहुँच जाओ, ठीक है। तो वो मिनिमम नंबर आपको रिटर्न करके देना है। अगर पॉसिबल नहीं है तो उस केस में हमें क्या करना है, माइनस वन रिटर्न करके देना है। ओके, तो हम क्या करते हैं ना, इस प्रॉब्लम को समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू पहले, फिर देखेंगे कि कैसे हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपने को दे रखा है क्या, एक टारगेट दे रखा है, ओके, एक स्टार्टिंग फ्यूल दे रखा है और एक स्टेशन दे रखा है। स्टेशन में आपका क्या होगा, पोजीशन आई होगा और एक फ्यूल होगा कि उस पोजीशन पे जाके एक आपको एक स्टेशन मिलेगा, ओके, और वहाँ पे इतना लीटर ऑफ गैस मिलेगा। अब फर्स्ट एग्जांपल में देखो कि स्टार्ट फ्यूल आपका वन लीटर है, ओके, आपके कार में वन लीटर गैस है और आपको टारगेट वन तक जाना है। तो सपोज आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हो, वन तक जाओगे तो वहाँ यहाँ पे वन लीटर यूज़ होगा, क्योंकि आपको पता है कि पर माइल हम क्या कर रहे हैं, पर माइल हम यूज़ कर रहे हैं कितना, one litre of gas use कर रहे हैं, ठीक है। तो वन लीटर तो अपने कार में है ही, तो हमें रिफ्यूलिंग करवाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम चलेंगे तो यहाँ पे पहुँच ही जाएंगे, तो यहाँ पे हमें रिफ्यूलिंग करवानी नहीं पड़ी, इसलिए आंसर यहाँ पे ज़ीरो होगा। ओके, अब सेकेंड केस में देखो कि आपके पास स्टार्टिंग फ्यूल वन है, ठीक है, स्टेशन देखो ज़ीरो से वन मान लो, और यहाँ पे दसवें पोजीशन पे जाके जहाँ पे एक स्टेशन है और वहाँ पे hundred litre of gas available है, ठीक है। अब आपको बोला गया है कि आपको क्या करना है ना, टारगेट हंड्रेड है तो आपको हंड्रेड पहुँचना है। तो देखो आपके पास स्टार्टिंग फ्यूल है, स्टार्टिंग फ्यूल है, आप यहाँ से यहाँ तक आए, लेकिन इस बीच आपको एक भी स्टेशन नहीं मिला जहाँ से आप क्या कर सकते हो, फ्यूल ले सकते थे, रिफ्यूलिंग करवा सकते थे, लेकिन यहाँ पे आपको कहीं मतलब मिला ही नहीं, टारगेट तक आप पहुँच नहीं सकते क्योंकि आपके पास सफिशिएंट फ्यूल नहीं है, तो यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। इस केस में हम क्या करेंगे, माइनस वन रिटर्न करके देंगे। ओके, अब देखो थर्ड केस में, थर्ड केस में क्या है, हमारा स्टार्टिंग फ्यूल क्या है, टेन है और टारगेट तक हमें जाना है। ओके, अब देखो यहाँ पे देखो एक टेन पे है, टेन पोजीशन पे है, एक ट्वेंटी पे है, एक थर्टी पे है, एक सिक्सटी पोजीशन पे है। ओके, जब आप स्टार्टिंग जीरो से चलोगे तो टेन तक आप जा सकते हो क्योंकि दस लीटर स्टार्टिंग फ्यूल है। ओके, यहाँ पे आप गए तो यहाँ पे आप गए तो यहाँ पे आपको सिक्सटी लीटर Refueling आप करवा सकते हो। ओके, आपने करवा लिया सिक्सटी लीटर का Refueling. अब बताओ दस दस माइल तो आपने चल लिया, अब आप कितना माइल चल सकते हो? दस प्लस सिक्सटी यानी सेवेंटी तक चल सकते हो, मतलब दस आपने चल लिया, बेसिकली अगला सिक्सटी आप चल सकते हो, मतलब सेवेंटी पोजीशन तक आप जा सकते हो। तो सेवेंटी पोजीशन तक जा सकते हो, है ना। तो ये यहाँ पे भी आ सकते हो, इस स्टेशन पे भी आ सकते हो, इस स्टेशन पे भी आ सकते हो और सेवेंटी तक आ सकते हो। ओके, आपने जो सिक्सटी लिया यहाँ पे, सिक्सटी या फ्यूल करवाया यहाँ पे, अब आगे चल के आपको पता है कि सेवेंटी तक आप जा सकते हो। अब इसी बीच आपका तीन स्टेशन भी आ रहा है, तो यहाँ पे आप कोशिश करोगे ना कि Refueling करवा ले ताकि हम हंड्रेड तक पहुँचे। तो आपके पास अगर मल्टीपल ऑप्शन होगा तो आप क्या करोगे उस केस में, उसको इसमें कोशिश करोगे ना कि जहाँ पे जिस स्टेशन पे हमें मैक्सिमम मिल जाए गैस, ताकि हम कोशिश करेंगे उस केस में मैक्सिमम अगर आप Refueling करवा लोगे तो हो सकता है ना कि उतने में से ही हम पहुँच जाए। अगर आप छोटे छोटे अमाउंट में लोगे तो आपको Refueling बार बार करना करवाना पड़ेगा, हो सकता है कि आप टारगेट तक पहुँच भी ना पाओ, और पहुँच भी गए तो मल्टीपल टाइम्स ना जाने कितने टाइम्स हो सकता है, आपको फाइंड करना है मिनिमम टाइम्स। तो इस केस में आपको इन तीनों का ऑप्शन है आपके पास, एक थर्टी लीटर यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे थर्टी मिलेगा, यहाँ पे फोर्टी मिलेगा। तो अगर आप थर्टी थर्टी यहाँ पे फोर्टी मिला तो किसको चूज करोगे? ऑब्वियस है किसको चूज करोगे। तो अगर आप सिक्सटी पे देखो पहले से आपको पता था कि आप सेवेंटी तक जा सकते हो, है ना। अब यहाँ पे फोर्टी लीटर सपोज आपने करवा लिया तो आपको पता है ना कि एक सौ दस पोजीशन तक मैं जा सकती हूँ, है ना। तो हंड्रेड तो हो ही गया ना, बीच में ही आएगा। That means हमें दो जगह जाके Refueling करवाना पड़ेगा, एक यहाँ पे करवाना पड़ेगा, एक यहाँ पे करवाना पड़ेगा। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा आपका, टू होगा। ओके, अब थर्ड एग्जाम्पल को भी देखते हैं। एक अपना पच्चीसवें पोजीशन पे है स्टेशन, एक पचास पोजीशन पे है, एक सेवेंटी फाइव वाले पे है, ठीक है। अब स्टार्टिंग जो भी आप जीरो से स्टार्ट करोगे, स्टार्टिंग फ्यूल आपका क्या है, पचास है, है ना। तो आपके पास ऑप्शन है, आप यहाँ तक आ सकते हो, यहाँ तक आ सकते हो, ठीक है, यहाँ तक आप आ सकते हो, और आपको हंड्रेड पे जाना है तो आपको ये स्टेशन भी मिलेगा, ये स्टेशन भी मिलेगा, उसके आगे आप नहीं बढ़ सकते। लेकिन इन दोनों में आप क्या कर सकते हो, Refueling करवा सकते हो, है ना, यहाँ पे भी करवा सकते हो, यहाँ पे भी करवा सकते हो। तो दोनों में यहाँ पच्चीस है, यहाँ तीस है, तो ऑब्वियस है हम इसको चूज कर लेंगे, ठीक है।
हो सकता है इसको चूज कर लें या दोनों को करना पड़े, लेकिन हम यहाँ पे हम, हम हमें पता है ना हम दोनों कर सकते हैं, लेकिन हमें मिनिमम ट्राई करना है। तो पहले तो हम तीस को करेंगे। जैसे हम तीस को करेंगे तो पचास प्लस तीस होगा, हम अस्सी तक जा सकते हैं, यानी इससे होके जाएंगे, अस्सी तक जा सकते हैं। अब सेवेंटी, अब हमें तो हंड्रेड तक जाना है, है ना, तो हमें समहाउ एक और Refueling करवानी पड़ेगी। तो हम पच्चीस का करवाएंगे, पच्चीस का करा-, करवाएंगे ना तो एक सौ पाँच तक जा सकते हैं, यानी आपका हंड्रेड आज आएगा, बीच में ही आएगा स्टेशन, मतलब पोजीशन जो भी है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, क्या रिटर्न करोगे, टू करोगे, क्योंकि आपको दो जगह करवाना पड़ेगा, या तो यहाँ पे या तो यहाँ पे, ठीक है। आ, उसके बाद इसमें देखो, इसमें हमारा टारगेट फोर हंड्रेड है, हमारे पास स्टार्टिंग फ्यूल फिफ्टी है, यहाँ हंड्रेड तक जा सकते हैं, one fifty, two hundred, two fifty, three hundred जो भी है। अब यहाँ पे देखो आप, स्टार्टिंग फ्यूल ही आपके पास कम है, सफिशिएंट है नहीं, क्योंकि हमें जो हमारा पहला स्टेशन है ना वो हंड्रेड पे है, राइट, और स्टार्टिंग का फ्यूल फिफ्टी है, तो स्टार्टिंग फ्यूल हम जाएंगे तो बीच में ही हम मिड में रुक जाएंगे और पचास लीटर गैस और चाहिए होगा, तो जो आपकी आपके पास है नहीं, तो इस केस में माइनस वन रिटर्न होगा। ओके, अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे, तो इस प्रॉब्लम में हम क्या करेंगे, heap की यूज़ करेंगे। तो heap क्यों करेंगे, तो आप ऑब्जर्व कर रहे हो ना कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपके पास मल्टीपल ऑप्शन है कि यहाँ पे Refueling करवा सकते हो, अगले स्टेशन भी करवा सकते हो, दो तीन ऑप्शन है आपके पास। लेकिन आपको कोशिश करना है कि जितने भी ऑप्शन हैं आपके पास उसमें से मैक्सिमम यूज़ करें। तो मैक्सिमम कौन रिटर्न करके दे सकता है, तो आपको मैक्सिमम रिटर्न करके देगा कौन, आपको प्रायोरिटी क्यू। अब मैक्स Heap यूज़ कर लोगे जिसमें मैक्सिमम एलिमेंट क्या होगा, ऊपर होगा, राइट। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रायोरिटी क्यू लेंगे और वो कौन सा लेंगे, हम heap, हम मैक्स Heap लेंगे, ताकि अगर हमें पता चले कि तीन चार स्टेशन है जहाँ पे हम Refueling करवा सकते हैं, लेकिन उसमें से पहले हम किससे करवाएं, मतलब पहले मतलब हमें बेसिकली Refueling मिनिमम फाइंड करना है, तो उनमें से कौन-कौन सा हम करें ताकि हमें मिनिमम टाइम से करना पड़े। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक ले लेंगे मैक्स Heap और उसमें स्टोर करेंगे गैस का जो अमाउंट है हर एक पोजीशन पे, जहाँ पॉसिबल पोजीशन पे, तो उसका हम क्या करेंगे, गैस उस heap में इंसर्ट करेंगे, ठीक है। तो जो मैक्सिमम होगा पहले उसको हम यूज़ करेंगे, ता-, ताकि इससे क्या होगा कि हम मिनिमम कर सकें Refueling। तो मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे हम ले लेते हैं क्या, एक मैक्स Heap ले लेते हैं, प्रायोरिटी क्यू लेते हैं जिसमें मैक्सिमम एलिमेंट ऊपर होगा। ओके, तो यहाँ पे तो आपको पता ही है, ये तो आपका सिंपल सा है कि टारगेट स्टार्टिंग फ्यूल अगर सेम है तो भाई ज़रूरत ही नहीं पड़ा, सिंपल सा जीरो आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे भी वन, यहाँ पे स्टार्टिंग फ्यूल वन है और अगला स्टेशन तक जाना पॉसिबल नहीं है, राइट। तो इस केस में देख लो, इस केस में देख लो यहाँ पे क्या होगा कि आप स्टार्टिंग फ्यूल है, आप यहाँ पे एक वेरिएबल ले लो मैक्स कैन रीच, मतलब मैक्सिमम आप कहाँ तक रीच कर सकते हो, आपको पता है जो स्टार्टिंग फ्यूल आपके पास, आपके पास है वहाँ तक, ओके। अब आप देखो कि जो भी आपको स्टेशन दे रखा है उसका जो फर्स्ट वैल्यू है क्या वो आपके पास है क्या, मतलब मैक्सिमम कैन रीच का वैल्यू वहाँ तक है क्या। अगर उससे कम है तो सिंपल है कि इसमें आप इंसर्ट कर ही नहीं सकते हो, इसमें वही इंसर्ट करेंगे जहाँ पे हम Refueling करवा सकते हैं, है ना। तो आप देख रहे हो कि स्टेशन तो टेन पे है, अब यहाँ पे जब कंडीशन देखोगे ना कि इसका वैल्यू क्या है, ज़्यादा है मैक्स कैन रीच, मतलब मैक्सिमम हम वन तक ही जा सकते हैं, that means हम Refueling नहीं करवा सकते हैं, तो इसका मतलब है कि हम इसमें इंसर्ट नहीं कर सकते हैं। और जैसे ही आपको पता चलता है कि आपका प्रायोरिटी क्यू एम्प्टी है, that means हम नहीं पहुंच पाए हैं, सिंपल सी बात है कि वहीं पे हम माइनस वन रिटर्न कर देंगे, है ना, क्योंकि Refueling हम पॉसिबल ही नहीं करवाना। अब सेकेंड केस देख लेते हैं। सेकेंड केस में क्या है आपका मैक्स रीच आपका क्या है टेन है, टेन है, ठीक है यहाँ पे, और आपका टारगेट है हंड्रेड। तो अब यहाँ से स्टार्ट करो, ये ज़ीरो है, वन है, टू है, थ्री है, ओके। अब आपको पता है कि स्टेशन, अ, जो है मैक्स रीच टेन है और इसका जो स्टार्टिंग पोजीशन है टेन है, that means हम यहाँ तक आ सकते हैं, हमें पता है कि हम यहाँ तक आ सकते हैं, ओके। और यहाँ पे जैसे ही हम आए हमें पता चल गया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, अब देखो यहाँ तक आप पहुँच सकते हो तो that means यहाँ पे आप Refueling करवा सकते हो, है ना, ये पॉसिबिलिटी है। तो इसमें जितना गैस है ना उसको क्या करो, इसमें इंसर्ट कर दो। आपने इंसर्ट कर दिया, कर दिया, इंसर्ट कर दिया और मैक्स रीच में ना प्लस कर दो, क्योंकि आपको पता है कि आप सेवेंटी तक जा सकते हो, है ना, सेवेंटी तक जा सकते हो। तो जैसे अगले एलिमेंट पे आओगे तो अगले एलिमेंट पे आओगे, देखो सेवेंटी से कम ही है ये, मैक्स रीच से कम ही है, तो यहाँ भी तो हम आ सकते हैं ना, तो यहाँ पे भी हम Refueling हो सकता है कि हम यहाँ से भी करवा सकते हैं, इसमें इंसर्ट करेंगे। तो जैसे ही हम इंसर्ट करेंगे सिक्सटी ऊपर होगा, थर्टी नीचे होगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ भी आ सकते हैं, थर्टी पे भी आ सकते हैं। तो थर्टी पे आएंगे तो यहाँ पे भी तीस है, तो तीस यहाँ होगा, तीस यहाँ होगा, फिर सिक्सटी होगा, यहाँ पे भी हम Refueling करवा सकते हैं। फिर यहाँ पे है आपका, ओके, सिक्सटी पे भी हम आ सकते हैं। तो सिक्सटी पे आएंगे तो यहाँ पे कितना करवा सकते हो आप, फोर्टी करवा सकते हो। तो सिंपल सी है कि हम यहाँ पे सिक्सटी, थर्टी और हमारा क्या होगा, हाँ, फोर्टी होगा, फिर थर्टी होगा, फिर थर्टी होगा, ओके। अब अब आपको पता है कि मैक्सिमम आप ना सेवेंटी तक ही जा सकते हो, राइट। ये आपका टारगेट से क्या है, कम है, है ना। हम अभी तक टारगेट पे नहीं पहुँचे, इसका मतलब हमें क्या करवाना पड़ेगा, Refueling करवाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो सिक्सटी का तो आपने यूज़ कर लिया था, ये सिक्सटी यहाँ पे, तब जाके आप सेवेंटी तक जा सकते थे। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे फोर्टी निकालना है, ठीक है। ये सिक्सटी आपका पहले ही से निकला हुआ है, मतलब यहाँ पे आपने यूज़ किया था तब जाके, क्योंकि टेन पे आपने Refueling करवाना पड़ेगा ना आपको, क्योंकि टेन के बाद आप जा ही नहीं सकते, तो बढ़ ही नहीं सकते थे। मैक्सिमम रीच में जैसे ही आपने ऐड किया ना सिक्सटी, उसी टाइम ये बाहर निकल गया था, ओके। अब फोर्टी ऊपर है आपका, उसके बाद थर्टी, फिर थर्टी। तो अब हमने एक टाइम तो इसको यूज़ किया Refueling, तो हम काउंट एक रखेंगे वेरिएबल जिसको अपडेट करते रहेंगे, काउंट वन हो गया है क्योंकि हमने सिक्सटी का यूज़ किया, तब जाके सेवेंटी तक ये पहुँच सकता है। अब इसी बीच हमने सारे स्टेशन इसलिए मूव कर पाए क्योंकि मैक्सिमम रीच था यहाँ तक का, इसलिए हम सारे स्टेशन पे मूव कर पाए और सब जगह का हम पॉसिबिलिटी ले सकते हैं इसमें, है ना। अब उसके बाद आपको पता है कि अभी तक आप अपने टारगेट तक नहीं पहुँचे हो, यानी फिर से आपको Refueling करवाना पड़ेगा। क्या आपके प्रायोरिटी क्यू में है गैस जो आपने इंसर्ट कर रखा है? हाँ है, फोर्टी है, थर्टी है, थर्टी है, तो सबसे मैक्सिमम वाला पहले निकालो। आपने निकाला, इसमें जैसे ही आपने फोर्टी ऐड किया एक सौ दस हो गया। अरे ये तो टारगेट से बाहर जा रहा है, that means हम टारगेट पे पहुँच सकते हैं, यानी पॉसिबल है। तो काउंट क्या हो जाएगा यहाँ पे, टू हो जाएगा, इसलिए आंसर क्या होगा यहाँ पे, टू होगा, ओके, टू होगा यहाँ पे। अब हम क्या करते हैं, दूसरे एग्जाम्पल के देखते हैं। अगर आपको अभी तक समझ में नहीं आया तो कोई बात नहीं, दूसरा एग्जाम्पल हमने मल्टीपल एग्जाम्पल ले रखा है इसलिए ताकि मैं अच्छे से आपको समझा सकूँ, ओके। सो यहाँ पे आप देखो अगले एग्जाम्पल के लिए, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक प्रायोरिटी क्यू लेना है, मैक्सिमम heap होगा, मैक्स heap. अब आपका टारगेट क्या है, हंड्रेड है और स्टार्टिंग फ्यूल भी फिफ्टी है, यानी आप फिफ्टी तक जा सकते हो। मैक्स रीच आपका कितना होगा, फिफ्टी तक होगा, ओके। तो फिफ्टी तक होगा तो यहाँ पे जीरो इंडेक्स पे वन पे टू पे, यानी यहाँ तक तो आप कवर कर ही सकते हो क्योंकि इसका फर्स्ट पोजीशन इसके इक्वल और इससे लेस ही है, यानी आप यहाँ पे भी आ सकते हो, यहाँ पे भी आ सकते हो। पचास लीटर का यूज़ करके गैस का पच्चीसवें पे पचासवें पे आ सकते हो। तो यहाँ पे भी आपको पता चला कि आप पच्चीस लीटर भी फिल करवा सकते हो, ठीक है, और यहाँ तक आ सकते हो आप। तो आपको पता चला कि तीस लीटर भी करवा सकते हो, पच्चीस लीटर भी करवा सकते हो, ओके। अब आप जा नहीं सकते, अब आपको ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि मैक्स रीच आप फिफ्टी तक ही है, अब आपका सारा फ्यूल आपने यूज़ कर लिया है, तो थर्टी को बाहर निकालो, ओके, थर्टी को बाहर निकाला, थर्टी को जैसे ही बाहर निकाला ये आपका क्या हो गया, एटी हो गया, ओके, एटी है। अगला जो है एलिमेंट ये आपका पता चला कि ये एट्टी से कम है, यानी हम यहाँ पे भी करवा सकते हैं, तो ट्वेंटी फाइव है।
अब आपने सारा एलिमेंट देख लिया है, राइट, देख लिया सारा एलिमेंट, लेकिन अभी भी आप टारगेट तक नहीं पहुँचे हो। ओके, टारगेट तक नहीं पहुँचे, लेकिन अपने पास पॉसिबिलिटी है अभी, एक ये भी ले सकते हैं, ये भी ले सकते हैं, तो मैक्सिमम लेना है, मैक्सिमम आपको टॉप पे मिल जाएगा, तो आप निकाल लोगे ट्वेंटी फाइव। जैसे ही ट्वेंटी फाइव आप इसमें ऐड करोगे कितना हो जाएगा, वन ज़ीरो फाइव हो जाएगा। That means ये हम यहाँ तक जा सकते हैं मैक्सिमम। ओके, तो आपने कितना यूज़ किया, आपने थर्टी यूज़ किया, काउंट वन कर लोगे, फिर यहाँ पे जैसे पच्चीस को निकालोगे आप काउंट टू कर लोगे। ओके, सेम यहाँ पे क्या होगा, स्टार्टिंग फ्यूल आपका फिफ्टी है, टारगेट आपका फोर हंड्रेड है, हंड्रेड है, और फर्स्ट जो स्टेशन है ना वो तो हंड्रेड पे है, यानी यहाँ तक तो आ ही नहीं सकता, इस स्टेशन तक आ ही नहीं सकता। तो आपका क्या होगा ना, ये एम्प्टी रह जाएगा प्रायोरिटी क्यू। जैसे प्रायोरिटी क्यू है आपका, स्टार्टिंग फ्यूल क्या है, फिफ्टी है, और आपने क्या लगा रखा है कि जो पहला है यहाँ पे, उसका जो पहला है ये पोजीशन, क्या ये लेस है स्टार्टिंग फ्यूल से? नहीं है, स्टार्टिंग फ्यूल से लेस नहीं है, तो यानी आप इसमें इंसर्ट ही नहीं कर सकते। अगर इंसर्ट नहीं करोगे तो उस केस में क्या होगा, that means आप Refueling नहीं करवा सकते हो। इंसर्ट करने का मतलब है कि इस इस जगह पे आप Refueling करवा सकते हो, है ना। आपका तो हंड्रेड पे है, लेकिन आप फिफ्टी तक ही जाओगे, आपको पता चला कि hundred is greater than fifty, that means ये पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पे ये एम्प्टी रहेगा, तो एम्प्टी रहेगा तो यहाँ पे माइनस वन रिटर्न करना पड़ेगा आपको। ओके, तो अब हम क्या करते हैं, कोड देख लेते हैं एक बारी। देखो हमने क्या किया, इंट आई ज़ीरो ले लिया और प्रायोरिटी क्यू लिया जो कि मैक्स Heap है, और हमने क्या किया, इंट मैक्स can reach, आप कितना मैक्सिमम जा सकते हो, वो स्टार्टिंग फ्यूल जो आपका होगा अभी, और काउंट आपका इनिशियल में जीरो होगा। आपको ये ऑपरेशन तब तक करते रहना जब तक आपका max can reach less than target है। जैसे ही टारगेट के बाहर हो गया समझ जाएंगे हम, या इक्वल हो जाएगा तो हम समझ जाएंगे कि हम टारगेट तक पहुंच चुके हैं, और जितना भी काउंट अभी तक हमने यूज़ किया है काउंट रिटर्न कर देंगे। ओके, अब हमने यहाँ पे क्या किया, आई को किया कि less than station dot size होना चाहिए, एंड स्टेशन का जो पहला एलिमेंट है जो कि पोजीशन है वो less than equals to max can reach होना चाहिए। ओके, अगर इसके लेस है यानी वहाँ पे हम Refueling करवा सकते हैं, तो इसमें क्या करेंगे हम प्रायोरिटी क्यू में उसका सेकंड एलिमेंट इंसर्ट करेंगे और आई प्लस प्लस करेंगे। ओके, तो इस तरह से अगर हम जितना पॉसिबल है वो हम यहाँ पे ऐड कर दिए। अब पहले तो चेक कर लेंगे कि क्या हम किसी स्टेशन तक पहुंच पाए या नहीं पहुंच पाए। अगर नहीं पहुंच पाए that means starting fuel ही हमारा कम है, हम किसी स्टेशन तक जा ही नहीं सकते, यानी टारगेट तक हम, हम पहुंच ही नहीं सकते, तो उस केस में क्या होगा, ये आपका एम्प्टी होगा, एम्प्टी होगा that means इस केस में ये माइनस वन रिटर्न होगा। ओके, अदरवाइज ये माइनस वन ये कंडीशन अगर फुलफिल नहीं हुआ है that means हम मैक्स can reach आपका क्या है, प्लस प्रायोरिटी क्यू का जो टॉप होगा, मतलब हम मैक्सिमम चाहेंगे ना Refueling करवाएं तो टॉप एलिमेंट देंगे, उसको वहाँ से हटा देंगे क्योंकि फिर से तो यूज़ नहीं करना है ना उसका, फिर काउंट प्लस प्लस करेंगे। ओके, इस तरह से जो भी काउंट है आपका वो यहाँ पे रिटर्न होगा। तो I hope आपको ये प्रॉब्लम समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe कर देना। और इसका टाइम कम्प्लेक्सिटी आपका एन लॉग एन ही होगा क्योंकि हर एक एलिमेंट को आप यूज़ कर रहे हो, एन प्रायोरिटी क्यू भी यूज़ कर रहे हो, राइट। और हर एक एलिमेंट को कहीं ना कहीं आप वर्स्ट केस में आप हर एक एलिमेंट को इंसर्ट कर रहे हो तो एन लॉग एन आपका होना है। आई होप आपको समझ में आया हो। प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। Thank you.